प्राइम टाइम में आपका स्वागत है अब रुख करते हैं आज के हेडलाइन्स पर राज्य की उपमुख्य मंत्री अजित पवार आज बुल्डा ना पहुंचे सिंद खेडा में मार्ज जिजाओ की जन्मसरी का भी किया दौरा पुलिस ने क्रिकेट बुक्यों के अड़े पर मारा च्छापा जाल बिचा कर बुक्यों को रंगे हातों फकड़ा कुल चार लाग पचास अजार का माल किया जब और चंद्रपूर में 305 वरवदुगा सामोहिक विवास हमारो है जिले के सभी दलों के नेता शादी में हुए शामिल और अब खबरे विस्तार से राज्य की उपमुख्या मंत्री अजित पवार पुरातत्व विभाग के अधिकारियों से ये कहते वे नाराज है कि राज्य सरकार एतिहासिक स्थालों के सरक्षित किया जाना चाहिए इसलिए उन्होंने सिंद्ध खेड़ा में माजिजाओ के जनमस्थान का दौरा किया है राज्य की उपमुख्य मंत्रे जित पवार आज बुल्धाना जिले पहुँचे है इस अवसर पर सिंद्ध खेड़ा में माजिजाओ की जनमस्थाली का भी दौरा किया है उसकी बाद सिंद्ध खेड़ा जा स्थित एतिहासिक स्थालों का निरिक्षिन किया गया सिंद्ध विकास योजना एवं जिले के विभिन विकास कारियों के समिक्षा बैठक आज दो पहर दो बजे सिंद्ध खेड़ा जा पंचयल समेती हॉल में होगी साथी कश्र भी शाम चार बच कर 40 मिनट पर तेवल गाव राजा रोट सित समरुद हाईवे के चौराहे पर माजिजाओ और शिवबा का नियोजित प्रतीमा निर्मान स्थल का निरेशन करेंगे उनके साथ खाद्य एवं आउशदी प्रशासन मंत्री और बुल्धाना जिला सरक्षन मंत्री डॉक्टर राजन रशिंग ने मौजुद थे कि दिर्दे पाउन दोन देघर मनना आगलागे उत्सान मंझे उत्सान मंझे इतो चार भूइल बान लेगे उते में दोन गाई होते हैं, वासरू होते हैं, आणि मी जोपी की मुठला बर्वर एकदम पेजा कलकट होऊं, मी आत्मा देशिरू, पहले देजे दोर कपले, तिक्ते चत माजा हाद जड़ाबा, आपकोर्मा, आणि एकुन ठुद आस लाग मिलिया, आंगा और चादर गून कशे नागपूर में 20 दिसंबर को राज्य के सानिया निकाय में नागरियों के पिछड़े वर्गों में आरक्षन के लिए समर्बित आयोक की बैठकी गोशना की गई है महराष्ट सरकार ने शहर में जिला परिशदों, पंचाद समिती, ग्राम पंचायतों और नगर निगमों, नगर पालिकाओ और नगर पंचायतों में पिछड़े वर्गों के नागरिकों, ओबिसी, विजे एंटी को आरक्षन प्रदान करने के लिए सरवच्चे नायले के निर्देशा नुसार एक समर्पित आयोक का गठन किया है। इसके लिए कलेक्टरेट स्थित चुनाव शाखा के हेल्प डेस्क पर समपर्क करें, समर्पित आयोक के दोरे के दोरान नागरिकों को समय पर अपने विचार व्यक्त करने और बयान देने में सक्षम होना चाहिए। इसके लिए आप कलेक्टर कारियाले में समपर्क करें। कुराडिक शेग्र में पॉष कॉलनी के लाइव एज ग्रिन अपार्टमेंट में पाचुए माले पर क्रिकेट बुक्यों Κारोबार शुरू था पुलिस को जान करी मिलते ही जाल बिचा कर पुलिस ने आरोपियों को रंगे हाथ पकड़ लिया और हिरासत पे ले ले लिया के फ्लैट नंबर 501 में छापा मार कर चार क्रिकेट भूकियों को रंगी हाथ पकड़ लिया आरोपी मोबाईल, टीवी स्क्रीन, लैप्टॉप के माध्यम से सट्टा लगाते थे इसमें शामिल आरोपी अभिजित मुच्चावार, आशिश दुबे, नागपुर के रमिंदर कुमार शर्मा और अजे कुमार चौपाल बिहार से है लेकिन इस व्यवसाय का मुख्या आरोपी मिने दिवारी नामक प्यक्ती है और बाकी लोग उसके साथ ही थे पुलिस ने आरोपी के फ्लैट से तीन लैप्टॉप, 25 मोबाइल, सिस्टम चलाने वाला होल्डर, वोईस रिकॉडर, माइक सिस्टम, से टॉप बॉक्स, वाइफाई बूस्टर, दो वहान ऐसा कुल 4,50,000 का माल जब्त किया है कि त्या खबरों आमें सदर्चा ठीकाना ची रेकी के लिए पहानी के लिए आधी दिवसला जाओं आनि त्यान अंतर सारे साथ वास्ता मैस शुरूदर, त्या परतिन आमें फिल्डिंग करूं जबपस आठ वास्ता, लावरेज ग्रीन अपार्मेंट मधे आप्टेला टीवी स्क्रीन एंचा सहे ने आईटेल वार किकेट सक्टा घिनाचा काम करूं आला मेला, त्याठिकानी आमें एक चार लोका मिलाले आमाला, त्यामादे एक अभिजीत मुच्छावार आनि आशीज दुबे हे प्रापर छावनी नापूर चाहे, त्या प्रमाने आमाला ल त्याना आमें विचार पूस केली, त्यानी आमाला सांगितला कि विने किवारी हास अगला अड़ा चालो उतो, त्यावर नामी सदर जर्दी घितली, त्याठिकानी आमाला तीन लाप्टाप, प्रपस पंचिज मुबाईल, एक त्यान चा चोविस लाइन होल्डर चा बॉक विंटर, सेट अप बॉक्स, नेट पुरने साथी हासपट, वाइफाई बुस्टर, आसा दोल मोटर साइकल, आसा बरत साहते अमाल त्याठिकानी मुणू नाला, जोलपस अमाला साधी चार लागा चा मुद्यमामी त्याठिकानी चापते गिला, त्या मेन आरूपी कौन अ पिने तिवारी आहे, आनि हाँ सगड़ा पाकी चा जारूपया है इतर चार, यांगना सुबद ग्योन हाई विवसा कर चुता, त्या मेन तिवार यहाँ चावनी नापकुर्चा साहे इतला, सुमची तापा साथा चालूए त्यानादर आहां, आमी सद्या माराश जुगर क आज सुबह गरिब साथ बज़े नापकुर के जिंगाबाई टाकली इलाके में पुरुषत्तम बाजार स्टोर में अचानक आग लग गई, अचानक आग लग जाने से सब चौग गय, अगनिशमंदल एक घंटे में आगपर काबू पाने में सफल हुए नापकुर के जिंगाबाई टाकली इलाके में पुरुषत्तम बाजार डिपार्टमेंट स्टोर में अचानक आग लग गई, संजे चाबडिया और अंकित अगरवाल स्टोर के मालिक है, सुपरमार्केट ड्राउंड चार मंजिला इमारत के भूतल परस्थित था, आग केव जानकारी के अनुसार करिब 9 लाख रुपे का नुकसान हुआ है और 55 लाख रुपे के सामगरी बचाई गई है, नगर निगम के अगनी शमान एवम आपत कारिन सेवा विभाग के कुल चार दमकल का रमियो को स्टेशन अधिकारी राजेंदर दुपे की देखरेक में आग पुझाने में लगाया गया, विगे बिन्यूस के लिए कामरा परसंट रौशन बोक्र के साथ लिना कट्रे की रिपोर्ट बग तो चला एक ब्रेक का, मिल देख चुड़े से ब्रेक के बाद लाव यू दिपिका पाई सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है, वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची, तो घर लाइए सुरुची अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा, तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है, फ्लाइवी एविएशन अकाडमी फ्लाइवी एविएशन अकाडमी एक ऐसा इंस्टिटूट है जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पितालिटी और टूरिजम मनेजमेंट साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे benefits आप पासकने है फ्लाइवी एविएशन अकाडमी, one degree, three job opportunities फ्लाइवी एविएशन अकाडमी, gives you a degree or diploma with a job फ्लाइवी एविएशन अकाडमी, 365 गानी नगर, L.A.D. College Square, beside Karnatika Bank, Nagpur जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासिर की है बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधनिक लेजर से उपचार अभियोदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महापुष्प सोसाइटी शताब दीनगर चौक से मनीशनगर रोड नागपूर काल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com ब्रेके बाद आपका फिर से स्वागर रिसाइकलिंग के माध्यम से उचित नियोजन करना अत्यन तावशक है परन्तो ऐसा नहीं किया जाता जिसकारण डंपिंग याड परिसर में बद्वू वप्रभूशन निर्मान हो रहा है यदि इस घंकच्रे का सही तरीके से नियोजन कर गिला तथा सुखा कच्रा अलगलब कर गिले कच्रे से बायोगैस बनाई जा सकती है तथा बच्चेवे कच्रे से खत बना कर किसानों के लिए उपयोगी हो सकती है उसी प्रकार प्लास्टिक का रिसाहिकलिंग से नगर परिशत अपनी अग्राड भी बना सकती है भारत सरकार घंकच्रा वयोस्थापन के लिए बड़ी मात्रा में निधी उपलप्त कराती है ऐसी राय राज़िश दुबे ने दी त्यार उती जन्रेटर के मात्रां से इस तरीके का नगर पालिका ने करना चाहिए जिससे लोग आम जनताओं को भी परिया वरंद सच्छे आब हवा मिलेंगी प्रदूसन की समस्य निर्मान नहीं होंगी और नगर पालिका की एक मोटी आय निर्मान होंगी जिससे नगर पालिका मस्बूत बनीगा वीकेबी नियूज में आपका सबका सौगत है इस समय हम नगर परिशट के कच्छरा डंब की मियाट परिशर में खड़े हैं आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि कामटी में जो कच्छरा निकलता है घरो सुका कच्रा और पन्यों को अलग करके रिस राइकिंग किया जाता है परन्तु यहाँ पर नगर परिशट इस प्रकार की किसी प्रकार की विवस्ता नहीं की गई है मातर यहाँ पर कच्रा लाया जाता है और कच्रा लाके डाल दिया जाता है परन्तु नगर परिशट ने इ आनी आएंगा तब यह कचरा बहकर नाला जो पीछे में नाले दावरा बहकर बहा जाएंगा जिससे इस परीशर में बद्बू गंदगी फैल जाएंगी लेकिन फिर भी नगर परीशत का इस और किसी प्रकार का ध्यान नहीं है जो कि लोगों ने यहां की मांग किये कि इस कच प्रवसांसत नरेश पुगलिया ने किया, भाग लेने वाले जोडों को सांसरीक सामगरी दी गई, सांसुरतिक कारेक्रमों कव्वाली, मेराथान सहित विभिननक कारेक्रम का आयोजन करके इस कारेक्रम का विस्तार किया गया शादी में जिले के सभी दलों के नेता मौज़त थे इस वर जो जाता है वो किसी पत्पे रहे न रहे लेकिन उसका काम सब्दे रहता है ताकि यो आकि इस मुझी के मौके पर मैं नौ कंपची से अभेक्षा करूँगा कि अपने बागवी जीवन में पोने के खेट तालुका के ब्रिहम में बकरियों को चराने के दोरान युवाओं को खेट में 15 सदी के सिक्के मिले ये घटना 4 जन्वरी 2022 की है खेट तहसिलदार ने सिक्का जब्त कर लिया है साथी 19 तारिक को 17 के शिवाजी महारत संग्राले में लाया गया इस बात की जान करे संग्राले के प्रमुख प्रविंट शिंदे ने दी इन सिक्कों में शिवराय के सिक्के, अकबर के सिक्के, बहमनी सुल्तान के सिक्के, इस इंडिया गंपनी के निजाम साही सिक्के शामिल है और इसका वजन लगभग 2.40 किलो ग्राम है 147 तामबे के सिक्के वाहने सहायक निदेशक, पुरा तत्वो पुने द्वाराश्री छत्रपती शिवाजी महारात संग्राले के प्रमुख प्रविंट शिंदे को सौपे गए 4 जनवरी 2022 को रोहित दा सावंत का पुत्र सुयश रुकाडे अपने खेत में बकरिया चराने गया था उस समय उने खेत में 15 सदी के 147 सिक्के मिले थे मेनपाला सापली होती सादरन ही नानी 167 चलासूं त्याची वजन 18 किलो है ही नानी ही साइक संचलक प्रतविभाग पुने एंच्या तावय देलन अंतर तेतुन त्यानी सदर नानी ही सादर शक्राशल सम्याश गयरूरी है विश्याज मन्जίας या नानी में 19 कोईस क्या प्रावनी आगबराजिस नानी मी निजम स life अरया मैं भामनी नानी अस्या विविद प्रतश्या नानी ओण्वेसeg विषभ ब्रों अर्य या मदेजेड़्यानाई नानेमनजे विशेश मनजे। इतर वस्त्तु ये होतिया। परन्गुद। देश में महेंगाई तीजी से बढ़ी है, हाला कि अच्छे समय की भाषा बोलने माले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस पर कोई उपाई उजना नहीं करते इस महेंगाई की बजल से केंद्र की भाषप सरकार ने गरीबों की कबर खोद दी है, एसार अप लगाते हुए, नराकापा यूँआ कॉंगरेस की कारे करताओं ने मंत्री आप्र जीतिंद्र आभाट और नगर अध्यक्ष आननद परांजबे के मार्क दर्शन में प्रधानम संत्री कारेयले की मायत का सामान भीज़े है इस दोरान कारेकरताओं ने मोधी सरकार की निंदा करते हुए कड़े एलान किये, आंदोलन की जगा कारेकरताओं ने लकडी, गमले, फूल, कुम-कुम, अभीर, चटाई, आधी का इंतिजाम किया था, इन सभी सामगरियों को एक बोरी में पैक कर कुरियर से प्रधानमंत् आधी केंद्र सरकार मागाई है विशेवर दुरलक्ष करताओं आए, आज तुम्ही बगतासाल सर्वस सामानने मांट सला, तेचा दरोच जीवना मदे जे, आज अपन गयास मन्तो, गरगुती गयास मन्तो, तेचा गरगुती गयास ची किम्मत आज, तेराशी रुपे परंत तेला भरकटवाईचा, आज जा पद्दती नी श्रीलंकेत परस्तिती जाली है, सरवसामने मांट साचा मनत ही भीती है, के उध्या कदाची देशा, आज भारत या देशा दाशी परस्तिती यहुन है, मनों आज आज आमी लोकान ना एक आवान करतो कि पुडचा ये नारे क परदाश कर चुके और आने वाले वक्त के अंदर, मोधी सरकार को इसका जवाब मेंगाई के जो मेंगाई के दर बढ़ा है इसका जवाब देखे ही रहेंगे, आज हमार अस्तर इतना कर चुका है के जेडिपी, बंगला देश ते हमारी नीचे जाचुकी है, और हमें भुंगे की ही राजनीती दिख रही है आज आमी जो भारत देशा मदे मागाई चा बसमासुर मोधी सरकार चा रूपा नी, सर्वा सामन्य नागरिकार चा नईड़े वरती बसला है सर्वा सामन्य मानूस जागाई चा या भुजा नी, पक्त मरना चा बाकिये मरना संन गालेले, एक ही कुटली सामन्य घोश्ट अशी जाचे दर वाड लेले नईए सर्वा सामन्य नागरिक जगों श्यकत नही है आता फक्त तेची मरना ची चुवेल बाकिये अनि हमान्य पंता प्रदान मोधी साहेबाना कफ़ाव Zweensyn दमान्य पंतां साथनी द darle को तभतोत हमान्य पंता प्रदान कारेलामेद तरहता है आज सुबर मनोरा तालुका के सिंगत से सोमनगर रोड पर दो पहिया वाहन की टककर हो गई हाथ से में नीचे गिरे हुए एक व्यक्ति को पीछे से आने वाले ट्रक ने कुछल दिया उसकी उसी समय मौत हो गई और दुसरा व्यक्ति गंभिर जख्मी हो गया उसे अस्पताल में भरती कराया गया है तो विकेपी प्राइम टैम न्यूज में आज इतना ही आपसे कल फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहिए विकेपी न्यूज नमशकार